सो गाइस हमारे पास दो ईयरफोन्स हैं, एक हमारे पास है Boat bassheads 100 and दूसरा है हमारे पास Xiaomi का ईयरफोन बेसिक। तो इन दोनों में हम लोग यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं। सो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस दोनों का जो प्राइस रेंज है वो ऑलमोस्ट सेम ही है। ये मुझे मिला था तीन सौ का एंड ये वाला मुझे मिला था तीन सौ साठ रुपये का। तो बेसिकली जो प्राइस है वो थोड़ा बहुत इधर उधर है, बाकी ऑलमोस्ट सेम ही है। ये थोड़ा सा कम आपको मिल जाएगा सस्ते में, तो इसीलिए हम यहाँ पे ये कंपेरिजन कर रहे हैं। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं साउंड क्वालिटी की। तो अगर मैं यहाँ पे Boat bassheads 100 की बात करूँ तो गाइस इसमें जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे बेस जो है वो स्लाइटली मडी सा आता है, मतलब मुझे ऐसा डिफरेंस समझ आता है। अगर आप इसके ऊपर का कोई और ईयरफोन को आप अगर टेस्ट नहीं करते हैं या उसको नहीं आपने सुना है तो जो इसका साउंड है बेस Boat bassheads hundred का, उसका उसका साउंड आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। बट अगर आप कंपेयर करने जाएंगे थोड़े अच्छे ब्रांड से जैसे जे बी एल वगैरह से, तो आपको डिफरेंस समझ आएगा। बट ऐसे ओवरऑल आपके नॉर्मल यूजेस के हिसाब से इसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, बेस वेस ठीक ठाक मिल जाता है। और बात करते हैं अगर हम यहाँ पे Xiaomi के यहाँ पे ईयरफोन बेसिक की, तो गाइस इसमें जो साउंड क्वालिटी है वो डेफिनेटली इस वाले से, ये बोट वाले से साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे बेस वेस थोड़ा सा क्लियर आता है, जो बाकी सारे जो साउंड्स है वो काफ़ी क्लियर होते हैं। इस इस ईयरफोन में अगर आप एक घंटे दो घंटे से ज़्यादा अगर आप इसमें म्यूज़िक सुनते हैं तो आपको थोड़ा सा पेन हो सकता है, थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है ईयर्स में। बट यहाँ पे आप अगर इसको यूज़ करते हैं तो ये जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी क्लियर रहती है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा देर तक यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं आती है। बट गाइस अभी आप इतना जल्दी डिसाइड मत कर लीजिएगा कि अगर ये साउंड क्वालिटी अच्छी है तो आपको यही लेना चाहिए। आगे और भी चीज़ें हैं जिसके बारे में अभी बात करेंगे, उसके बाद ही आपको डिसाइड करना चाहिए। इस वाले ईयरफोन में कुछ ऐसी चीज़ है जो जो आपको जाननी बहुत ज़रूरी है। सो गाइस बात करें बिल्ड क्वालिटी की, तो जो लेंथ है यहाँ पे Boat bassheads का वो थोड़ा सा कम है कंपेयर टू यहाँ पे Xiaomi के बेसिक ईयरफोन से, थोड़ा सा जो लेंथ है वो इसका कम है। बट यहाँ पे गाइस जो बिल्ड क्वालिटी है वो ज़बरदस्त मिलती है कंपेयर टू इसका। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो वायर्स हैं वो काफ़ी थिन है, बहुत ही पतले वायर्स यहाँ पे आपको Xiaomi के ईयरफोन में मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे जो बोट का ईयरफोन है वो इसका जो डिज़ाइन है वो इसका जो वायर का क्वालिटी है वो बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे थिक वायर मिलते हैं और देखने में से टच करने में भी आपको फील आएगा कि हाँ मतलब जो इसकी क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है। और ये थोड़ा सा आ, मैं क्या कहूँ इसको, रगड टाइप का जो क्वालिटी है इसके अंदर है, तो जल्दी जो है आपको यहाँ पे वायर में डैमेज देखने को नहीं मिलेगा। साथ में गाइस इसमें आपको एक साल की वारंटी मिल जाती है, तो अगर कोई और प्रॉब्लम आती है तो आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे ईयरफोन जो Xiaomi का ईयरफोन है इसमें बात करें तो गाइस इसमें सिर्फ छः मंथ की आपको वारंटी मिलती है। अगर कुछ प्रॉब्लम आती है छः महीने के बाद तो आप इसको रिप्लेस नहीं कर पाएंगे। साथ में आप देख सकते हैं इसके जो वायर हैं ये भी पतले हैं, तो यहाँ पे वायर में भी आपको डिफेक्ट आ सकता है यूज़ करते हुए। सो गाइस बात अगर करें three point five M M jack की, तो यहाँ पे Xiaomi के अंदर आपको ऐसा एल शेप का जैक मिल जाता है एंड बोट के अंदर आपको ऐसा स्ट्रेट वाला जैक मिलता है।
दोनों अपने अपने जगह पे अच्छे हैं। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये थोड़ा सा कन्वीनियंट होता है, आप इसको जब फ़ोन में यूज़ करते हैं तो फ़ोन को हैंडल करना थोड़ा ईजी होता है कंपेयर टू ऐसा स्ट्रेट वाला। इसको अगर आप फ़ोन में ऐसे इंसर्ट करते हैं तो ये थोड़ा सा ऐसे बाहर इतना वायर निकल आता है, तो इतना वायर यूज़ में नहीं आता, थोड़ा डिस्टर्ब करता है। यहाँ पे ये जो है पूरा आप यूज़ कर सकते हैं, इसको ऐसे पीछे की तरफ मोड़ करके आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन गाइस इन दोनों में से ये गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, ये तो इसमें एक अच्छी बात है कि कन्वीनियंट है, बट एक और यहाँ पे है, अगर इसमें फॉल्ट कोई आता है, इस वाले अगर जैक में कोई किसी भी तरह का फॉल्ट आता है तो इसको रिपेयर करना काफ़ी कठिन हो जाता है। अगर वारंटी में तो आप खुद से वहाँ पे रिप्लेस करवा सकते हैं, बट अगर आप खुद से थोड़ा बहुत रिपेयर करना जानते हो या करना चाहते हो तो इस वाले में रिपेयर करना टफ होता है लेकिन कंपेयर टू इस वन। अगर इसमें अगर कोई दिक्कत आती है तो आराम से इसको यहाँ से आप ओपन करके इसको ठीक कर सकते हैं, बट इसको ठीक करना कठिन होता है। सो गाइस, जो मैंने शुरू शुरू में आपसे कहा था कि आप साउंड क्वालिटी को देखते हुए जल्दी से मत डिसाइड कर लीजिएगा कि कौन सा आपको लेना चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैंने एक अलग सा, यहाँ पे आप देख सकते हैं Xiaomi में यहाँ पे एक अलग ईयरबड मैंने लगा रखा है, क्योंकि जो पुराना वो था वो ईयरबड वो ख़राब हो गया था। इसके पीछे रीज़न मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस, ऐसा नहीं है कि ये वारंटी के बाहर है, वारंटी के अंदर ही था ये मेरा ईयरफोन। अभी छः महीने नहीं हुए हैं इसको, एक महीने ही हुए हैं। और इसका जो एक स्पीकर है वो काम करना बंद कर दिया था। तो जब भी मैं गया वहाँ पे सर्विस सेंटर में एक्सचेंज करवाने, तो वो मुझे Xiaomi earphone basic ना दे करके Redmi का एक ईयरफोन दे रहे हैं, जो इससे थोड़ा सस्ता भी आता है एंड उसकी साउंड क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी। तो मैंने रिजेक्ट कर दिया कि मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे आप यही वाला दीजिए। बट उन्होंने कहा कि उनके पास ये नहीं है और वो ज़बरदस्ती मुझे वही देना चाहते थे। तो मैंने सोचा कि स्पीकर ही तो ख़राब, स्पीकर तो ख़राब होगा नहीं, जब भी होगा यहाँ से वायर वगैरह कुछ ढीला होगा तो उसको मैं ठीक कर लूँगा। बट जब मैं यहाँ पे आया तो गाइस मैंने चेक किया तो मुझे पता चला कि जो स्पीकर है उसका स्पीकर ही ख़राब था, इसलिए यहाँ पे वायर चेंज करने से या वायर को कट करके यहाँ पे कनेक्ट करने से कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ। अंत में एंड में मुझे ये जो है स्पीकर पूरा पूरा ही चेंज करना पड़ा। सो, इसलिए मुझे यहाँ पे काफ़ी नुकसान हुआ, मुझे एक्सचेंज ही कर लेना चाहिए था। बट फिर भी गाइज़ आप सोच सकते हैं कि जो प्रोडक्ट मैंने परचेज़ किया है मुझे रिप्लेसमेंट में वही प्रोडक्ट वापस देना चाहिए, बट वो मुझे दूसरा प्रोडक्ट ऑफ़र कर रहे हैं। तो गाइज़ देखा जाए तो यहाँ पे जो Xiaomi है, जो Redmi है, इसका सर्विस बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो अगर आप ये लेते हैं तो सबसे पहले तो आपको छः मंथ की वारंटी मिलती है और उसमें भी आपको आपका ओरिजिनल प्रोडक्ट मिले ये कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपका प्रोडक्ट ख़राब होता है तो आपको कोई भी ऐरा गैरा ऐसा ईयरफोन पकड़ा देंगे। इस हिसाब से देखा जाए तो गाइस ईयरफोन आप अगर ले रहे हैं तो आपको Xiaomi का नहीं लेना चाहिए। पहले तो ये पचास रुपये आपको महंगा भी मिलेगा, पचास सौ रुपये महंगा भी मिलेगा, साथ में आपको सर्विस भी अच्छी नहीं मिलेगी। साउंड क्वालिटी अच्छी है मैं मान सकता हूँ, लेकिन सभी कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। बिल्ड क्वालिटी इसकी अच्छी नहीं है, जल्दी से ख़राब हो जाएगा एंड गाइज वहाँ पे सर्विस भी आपको अच्छी नहीं मिलेगी। तो ओवरऑल मैं अगर बात करूँ तो मेरे हिसाब से अगर आपका बजट 300 के आसपास है तो आपको बोट का बेस bassheads 100 ही लेना चाहिए। ये हर मामले में अच्छा है, साउंड क्वालिटी भी आपको डिसेंट मिल जाती है, ज़्यादा ख़राब नहीं है और यहाँ पे वायर ज़बरदस्त क्वालिटी के हैं आपको मिलते हैं, तो ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। और होता भी है तो यहाँ पे इनकी सर्विस अच्छी है, आपको घर से ही यहाँ पे जो है लेकर के जाएंगे और इसको आपको रिपेयर यहाँ पे आराम से ही हो जाएगा या फिर एक्सचेंज आराम से हो जाएगा। सो गाइज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। So in the end thanks for watching.